Hello everyone, welcome to PW OnlyIAS और स्वागत है आपका आज के एडिटोरियल डिस्कशन में। पहला सवाल, सुमित सर कहाँ हैं? तो आज उनकी तरफ से सॉरी, क्योंकि वो कहीं बहुत ज़्यादा बिजी होने की वजह से आज ये सेशन अटेंड नहीं कर पा रहे थे, तो उनकी जगह मैं आया हूँ आपके साथ आज के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स डिस्कस करने। तो चलिए, स्वागत है आपका 17 अप्रैल की एडिटोरियल डिस्कशन में। आज हम तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल डिस्कस करेंगे। पहली होगा अभी होने वाली जो एक वॉर की सिचुएशन बन रही है उसके बारे में, यानी इसराइल Iran war के बारे में। क्या है ये कहानी, क्यों ये वॉर शुरू हो रही है, क्या ये वॉर सही में होगी या अभी सारी कंट्री सिर्फ रिस्ट्रेंट दिखा रही है, इसकी पूरी पॉलिटिक्स समझेंगे। बहुत अच्छा आर्टिकल है इसके ऊपर। दूसरा जो हम समझेंगे वो है एक बड़े सेक्शन ऑफ कंज्यूमर्स के बारे में जिनके पास राइट्स तो हैं लेकिन उनको कोई सेवाएं नहीं प्रदान कर पा रहा, यानी कंज्यूमर्स विद डिसेबिलिटीज। उनके लिए क्या लॉज हैं, क्या प्रोविजंस हैं और क्यों वो लगातार सफ़र कर रहे हैं, समझेंगे इस आर्टिकल में क्या समस्याएं हैं और क्या लीगल प्रोविजंस हैं आपको पता लगेगा। और तीसरा है आपकी प्लेट की दाल यानी पल्सेस के बारे में कि उनका प्रोडक्शन क्यों गिरता जा रहा है और क्या ज़रूरत कदम है जो गवर्नमेंट को उठाने चाहिए। तो सबसे पहले टाइम वेस्ट किए बिना चलिए शुरू करते हैं इसराइल और Iran के युद्ध के बारे में जानकारी। अब एक देश है Iran, जिसने इसराइल के ऊपर लगभग 300 ड्रोन्स और मिसाइल्स का अटैक किया। पहला सवाल, आखिर ये अटैक हुआ क्यों? Iran ने कहा कि इसराइल ने हमारे कुछ मिलिट्री ऑफिसर्स को मार दिया जो सीरिया में थे। अब आपके दिमाग के अंदर पहला सवाल आना चाहिए कि सीरिया के मिलिट्री ऑफिशियल सीरिया में कर क्या रहे थे और इसराइल ने सीरिया में उन्हें क्यों मारा। अगर ये आपको बैकग्राउंड पता है तो आप ये टॉपिक और ये आर्टिकल बड़े इजीली समझ लेंगे। तो पहले बैकग्राउंड समझते हैं। ये है वेस्ट एशिया के वो देश जहां ये अभी स्थिति बनी हुई है। Iran और इसराइल इसके प्रमुख प्लेयर्स हैं। हुआ क्या, Iran के कुछ ऑफिशियल्स सीरिया में थे, सीरिया यहाँ पर है, इनके ऊपर अटैक किया इसराइल ने, उनके 6 से 7 जवानों की जानें गई, कुछ सीनियर ऑफिसर्स की जानें गई, बदले में Iran ने रिटेलिएशन किया है। इससे पहले कासिम सुलेमानी को अमेरिका ने मार गिराया था। वो एक इराकी जनरल थे जो इराक में थे और अमेरिका ने इराक में उन्हें मारा था। तो आखिर ईरानियन जनरल इराक और सीरिया में करते क्या है? तो देखिए, Iran असल में एक ऐसी गवर्नमेंट है या ऐसी सरकार है जो कि शियाज, दुनिया भर में जो भी शिया हैं उनके प्रोटेक्शन की बात करती है, उनके हक की बात करती है। बाकी जो अरबिक कंट्रीज है ना, यहाँ से यहाँ तक, याद रखिए Iran is not an Arabic country, Iran is a Persian country. यहाँ फारसी बोली जाती है, बाकी सभी कंट्रीज में अरबी बोली जाती है, यहाँ फारसी या पर्शियन बोली जाती है। तो इसका कल्चर पर्शियन है। बाकी इस्लामिक कंट्रीज का यहाँ कल्चर कौन सा है? अरबिक है, जो Iran को इन सबसे अलग बनाता है। और Iran में शिया मेजोरिटी है, 90 से 95% पॉपुलेशन शिया है, जबकि बाकी मेजर कंट्रीज में जो यहाँ आपको दिख रही हैं इनमें मेजोरिटी ऑफ सुन्नीज है। तो जहाँ भी शिया मेजोरिटीज में होते हैं या अगर उनकी अच्छी खासी जनसंख्या भी है तो उनके ऊपर सुन्नी रूलर्स का कंट्रोल होता है, तो वहाँ Iran अपनी मिलिट्री के थ्रू उनको सपोर्ट करता है। Iran प्रॉक्सी यानी मिलिट्री ग्रुप्स बनाता है जो सपोर्ट करें। जैसे लेबनान में हेजबुल्ला नाम का एक ग्रुप है जो अगेन लड़ता है लेबनान में। Hezbollah is again Shia military group. Gaza में जो हमास है ये हालांकि एक सुन्नी ग्रुप है, लेकिन यमन में again Houthi rebels, they are also a Sunni groups. इसमें हमास याद रखिए सुन्नी ग्रुप है, हाउतीज और हिजबुल्लाह शिया ग्रुप्स हैं जिनको Iran डायरेक्टली सपोर्ट करता है। तो इतनी मिलिट्रीज क्यों खड़ी करके रखी है Iran ने? क्योंकि ये हमेशा शियाज की बात करता है। ठीक उसी तरह जैसे सीरिया में अभी जो लीडर है उनका नाम है असद, असद अल बशर पूरा नाम है इनका। असद रूल करते हैं सीरिया के ऊपर और असद को डायरेक्ट सपोर्ट करता है Iran. तो Iran का इस इलाके में दबदबा बढ़ता रहे, इसलिए असद यानी सीरिया और Iran के बीच में एक बहुत क्लोज प्रॉक्सिमिटी है, बहुत क्लोज पार्टनरशिप है। तो इस पूरे रीजन में लेबनान में हिजबुल्लाह, सीरिया में असद, इराक की जो गवर्नमेंट है वहां भी इनका एक हद तक कंट्रोल है, और Iran, ये जो पूरा इलाका है यहाँ पर शियाज की संख्या थोड़ी सी ज़्यादा है और यहाँ पर Iran का पूरा दबदबा है। इनके मिलिट्री जनरल्स जाते हैं और यहाँ तक कि इनकी मिलिट्री की पूरी की पूरी विंग है आईआरजीसी, इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड्स। तो ये काम ही यही करते हैं कि भाई इनका काम है इस्लाम को बचाना और बाहर के देशों में मिलिट्री को सपोर्ट करना। तो ये Iran हमेशा करता रहता है। आपका सवाल होगा सर जब शिया शिया की बात है तो फिर ये हमास के सुन्नी ग्रुप को क्यों सपोर्ट कर रहा है? तो वो इसलिए सपोर्ट कर रहा है क्योंकि यहाँ मामला शिया सुन्नी का नहीं, यह मामला इस्लाम का है और इस मुस्लिम्स वर्सेस ज्यूज यानी यहूदियों का मामला, इसलिए वहाँ वो हमास को सपोर्ट करता है। तो इसीलिए बार बार जैसे इराक में कोई मिलिट्री ग्रुप हुआ, लेबनान में या सीरिया में या फिर यमन में, तो यहाँ अलग अलग जो ग्रुप्स होते हैं उनको Iran के जनरल्स जा जाके सपोर्ट करते हैं, हथियार प्रोवाइड करते हैं। और इसराइल को इससे बड़ी दिक्कत रहती है क्योंकि इसराइल के ऊपर हिजबुल्लाह बैठा हुआ है लेबनान में, जो इनके ऊपर मिसाइल से अटैक करता है, गाजा में हमास अटैक करता है, यमन में हौतीज अटैक करते हैं, इराक और सीरिया से भी इनके ऊपर अटैक की लगातार कोशिशें होती रहती हैं। और याद रखिए इसराइल ने यहाँ पर एक इलाका है गोलन हाइट्स, जो असल में हुआ करता था सीरिया का, उसके ऊपर कब्जा जमा के बैठा हुआ इसराइल काफ़ी समय से, जो काफ़ी एग्रीकल्चरली प्रोडक्टिव है। तो इन सभी कारणों से इनके बीच में विवाद हमेशा से चलता ही आ रहा है। आपको बैकग्राउंड समझ आ गया कि ये क्यों सपोर्ट कर रहा है अलग ग्रुप्स को, शियाज को जिताने के लिए, प्लस वो इसराइल को कमजोर करना चाहता है। ये एक चीज हो गई। दूसरी चीज अब याद रखिए, क्या Iran और इसराइल की लड़ाई हमेशा ऐसी ही थी? क्या हमेशा Iran इसराइल के खिलाफ था? क्या हमेशा इसराइल और यूएसए के खिलाफ ही Iran था? तो नहीं। याद रखिए 1979 में इस्लामिक रेवोल्यूशन ऑफ Iran हुआ था। 1979 से पहले अगर आप 1948 में जाते हैं, जब इसराइल बन के खड़ा होता है, दुनिया की one of the few countries जो इसराइल को रिकॉग्नाइज करते कि हाँ भाई ये स्टेट ठीक है, वो था Iran. Iran ने कहा था कि हाँ अच्छी बात है, इसराइल का स्टेट बन गया। और इवन टर्की के बाद जो दूसरी कंट्री थी जिसने, मुस्लिम कंट्री जिसने इसराइल के साथ में संबंध नॉर्मलाइज किए थे, वो भी Iran ही था। यानी जब भारत के भी संबंध नहीं थे इसराइल के साथ, तब Iran के संबंध इसराइल के साथ थे। तो अचानक ऐसा क्या हुआ? अचानक नहीं हुआ, वो 1979 में हुआ, जब Iran में होता है इस्लामिक रेवोल्यूशन। वहाँ के जो ऑर्थोडॉक्स ग्रुप्स हैं, जो वहाँ के कंजर्वेटिव लोग हैं, वो सत्ता पे कब्जा करते हैं और वहाँ के शाह को भगाकर वहाँ पर इस्लामिक और ज़्यादा कट्टरपंथ हावी होता है और वो कहते हैं अब हम इसराइल को मानने से इनकार करते हैं और इसराइल को निस्तो नाबूद करके रहेंगे, और वो कहते हैं Israel is an illegitimate state. तो 1979 के रेवोल्यूशन के बाद से ही Iran की दुश्मनी स्टार्ट होती है यूएसए और इसराइल के खिलाफ। इससे पहले Iran दोस्त था यूएसए का भी और इसराइल का भी। तो 1979 के बाद से युद्ध चला हुआ आ रहा है और आज की स्थिति ये है कि अलग-अलग ग्रुप्स को Iran सपोर्ट करता है और अभी एक ग्रुप के उनके लीडर को मार के गिरा दिया इसराइल ने, कहाँ? तो सीरिया में, उसके विरोध में उन्होंने अटैक कर दिया है। यह है बैकग्राउंड, ठीक है। अब ये जो लगातार ड्रोन्स का अटैक हुआ है, ये जो लगातार बैलिस्टिक मिसाइल्स का अटैक हुआ है, इसको Iran ने भेजा, लेकिन इनसे इसराइल में क्या लोगों की जाने जाएंगी? नहीं जाएंगी, क्योंकि Iran के अटैक के बावजूद इसराइल और उसके साथ साथ के जो उसके मित्र राष्ट्र हैं जैसे यूएसए, जॉर्डन, इन सब के पास इंटरसेप्टर मिसाइल्स हैं जो इसको ऊपर से पहचान के कहां से आ रहा है और वहीं हवा में ध्वस्त कर देगी। They will intercept it and destroy it. यहां पर जो इंपॉर्टेंट टर्म Prelims के इसलिए इंपॉर्टेंट है पहले कि आईआरजीसी क्या है, यानी ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स क्या है। तो ये असल में Iran ने बना रखे हैं ताकि बाहर उनकी सेना का एक अलग अंग है, जैसे इंडिया में सीआरपीएफ होता है जो पुलिस का सपोर्ट करती है, ये बेचारी आईआरजीसी क्या बाहर विदेशों में जाके दूसरे ग्रुप्स का सपोर्ट करती है। तो उनके जो फोर्स के ऑफिसर्स की जाने गए उसके बदले में इन्होंने ये किया और Iran ने कहा इसको ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस। कमाल की बात यह है कि इससे पहले इसराइल ने कई बार बोला है कि Iran ने हम पर हमला कर दिया, Iran हम पर अटैक कर रहा है, लेकिन Iran ने कभी जिम्मेदारी नहीं ली। लेकिन पहली बार Iran ने जिम्मेदारी ली है कि हाँ, हमने इसराइल पे डायरेक्टली अटैक किया है। So operation true promise is the first instance where Iran has openly attacked Israel. इससे पहले कभी उन्होंने अटैक नहीं किया था, हमेशा Iran प्रॉक्सी वॉर का इस्तेमाल करता था। प्रॉक्सी वॉर मतलब कभी हमास को सपोर्ट कर दिया, कभी हौतीज को सपोर्ट कर दिया। अब याद रखिए हौतीज यमन में है जिन्होंने रेड सी के ऊपर लगातार अटैक किए थे, हिजबुल्लाह लेबनान में है जो वहां से अटैक करता है, गाजा में हमास बैठा है। तो हमेशा Iran प्रॉक्सीज का सहारा लेता था। पहली बार वो ओपनली क्यों आया? क्योंकि Iran को ऐसा दिख रहा है कि एक तो पहली हमारी जो आईआरजीसी है वो काफ़ी कमज़ोर होती दिख रही है और सऊदी अरेबिया जो है वो कहीं करीब ना चला जाए किसके, इसराइल के। अभी आपको याद होगा जब इंडिया में जी ट्वेंटी हुई थी तब India Middle East Europe economic corridor की बात हुई थी, जिसके अंदर इंडिया भी था, यूएई था, सऊदी अरेबिया था और इसराइल भी था। तो उसके बाद से अचानक से हमास ने अटैक किया कभी इसराइल के ऊपर और अब Iran और इनका जो लड़ाई है वो भी बढ़ती दिख रही है। तो कहा यह जा रहा है कि सऊदी अरेबिया धीरे धीरे इसराइल के करीब आ रहा था। शायद इस चीज़ को देखते हुए भी Iran परेशान था और उसने हमास के थ्रू पहले और अब डायरेक्टली भी इसमें एंगेज करना स्टार्ट कर दिया है। और उन्होंने कहा है कि वो इस ऑपरेशन के थ्रू अपना बदला लेंगे, which is operation true promise. लेकिन जैसे मैंने पहले बताया, यूएसए, जॉर्डन, इजिप्ट, इन सभी देशों ने मिसाइल्स और ड्रोन्स को मेनली इंटरसेप्ट करके हवा में ही डिस्ट्रॉय कर दिया है। तो दुनिया भर में इसका रिएक्शन आया। सबने कहा है कि डी एस्केलेट द हॉस्टिलिटी और सबने कहा है कि आप अपने आप को शांति बनाए रखी है। जहां अटैक किया है अभी इस Iran ने, वो कहाँ किया है? क्या Iran ने पूरे के पूरे इसराइल के ऊपर हमला कर दिया? तो नहीं, Iran ने प्राइमरली वो फोकस किया है एक एयरबेस के ऊपर जिसका नाम है नेवाटिम एयरबेस। ये नेवाटिम एयरबेस यहाँ पर है और इस एयरबेस के ऊपर अटैक करने का कारण ये है कि उनका कहना है कि यहीं से हमारे सीरिया में जो हमारे लोग थे उनके ऊपर अटैक किया गया था, इसलिए हम इस बेस को उड़ा देंगे। लेकिन जब ये हमला बढ़ रहा है तो सबको ये डर है कि अब ये लड़ाई और ज़्यादा ना बढ़ जाए, तो इसीलिए इसराइल ने इसके बदले में डायरेक्ट अटैक किए नहीं है। कहा है वो करेगा लेकिन अभी तक किए नहीं है। और क्या इसराइल जैसे गाज़ा पे अटैक किया वैसा कुछ Iran पे करेगा? चांसेस बहुत कम है, क्योंकि असल में Iran के इस हमले के बाद अभी तक कोई इसराइल को नुकसान नहीं पहुंचा। यहाँ तक कि अमेरिका ने बोला कि we are iron clad commitment, मतलब हम बिल्कुल सपोर्ट करते हैं इसराइल की सिक्योरिटी को, लेकिन अभी वो उसने अपना हाथ इससे पीछे खींच लिया, कहा वो इसमें इन्वॉल्व डायरेक्टली नहीं होगा और ना ही कोई और यूरोपियन कंट्री डायरेक्टली इन्वॉल्व होना चाह रही है, चाहे वो यूके हो या कोई और देश हो। इसके पीछे वजह क्या है? यूएन नॉर्मली क्या कहेगा? उन्होंने वही कहा है कि they should show restraint and try not to engage in a full scale conflict. अब कहानी यह है, इन दोनों ने कहा कि आप इस देश, इस इलाके की शांति भंग कर रहे हो, लेकिन मुद्दा यह है कि ये हो क्यों रहा है, क्यों कोई देश सामने से कुछ बोल नहीं रहा? क्योंकि इस वॉर की इकोनॉमिक इम्प्लीकेशंस बहुत ज़्यादा हैं। क्या? क्योंकि देखिए ऑलरेडी जो ये रेड सी है, जहां से ट्रेड बहुत समय से रुका हुआ है, क्योंकि यहाँ पे हौतीज ने लगातार फायरिंग करी, तो जितने भी रेड सी से शिप्स गुजरते थे व्यापार करने के लिए, ऊपर यहाँ पर है स्वेज कनाल। तो अगर आपको यूरोप के साथ इस मैप में देखिए, अगर आपको इस यूरोप के रीजन में ट्रेड करना है या आपको जापान, चाइना, इंडिया कहीं भी जाना है तो आपको इस रास्ते से ही गुजरना होता था, शॉर्टकट था ये। अब यहाँ पर जो यमन में हौतीज बैठे अटैक करते थे, तो सारे शिप्स को नीचे अफ्रीका के नीचे से घूम के आना पड़ रहा है, तो उससे बहुत ऑलरेडी व्यापार को नुकसान हो रहा है, बहुत सारी समस्याएं आ रही हैं। तो अब कोई देश नहीं चाहता कि एक और युद्ध यहाँ पर हो, हो जाए, जिससे कि पहला ट्रेड रूट पूरा डिसरप्ट हो जाए, दूसरा जो प्राइसेस ऑफ ऑयल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ जो ऑयल है इसी रीजन से प्रोड्यूस होता है। अगर यहाँ पर युद्ध होता है तो ऑयल प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, और रशिया यूक्रेन की वॉर की वजह से ऑलरेडी दुनिया में भी ऑयल बहुत कम है, और अगर अब ऑयल और ज़्यादा कम होगा तो ऑयल के प्राइसेस बढ़ेंगे, जिससे क्या होगा, इन्फ्लेशन यानी महंगाई बढ़ेगी। और ऑलरेडी जो दुनिया बहुत दिक्कतें को झेल रही है, अभी यूक्रेन और रशिया की लड़ाई चल रही है यूरोप में, अभी हाउतीज हमले कर रहे हैं रेड सी में, और इसराइल गाज़ा के बीच में लड़ाई चल ही रही थी, उस बीच में अगर ऐसा कुछ और हो जाता है तो ग्लोबल ऑयल प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, जिससे बहुत नुकसान हो सकता है ग्लोबल इकोनॉमी को। जो ग्लोबल ग्रोथ है वो भी डिसरप्ट हो सकती है। जो ऑलरेडी सप्लाई चेन है जिसके थ्रू आपका माल तेल है या फिर ट्रेडिंग शिप्स है, जो स्वेज कनाल के थ्रू इंडिया तक पहुंचता था या किसी भी देश तक पहुंचता था, वो डिसरप्ट हुआ पड़ा था। अब अगर ये भी युद्ध होता है तो इससे और दिक्कतें बढ़ सकती हैं। ग्लोबल ग्रोथ जो है, जो अभी 3.1% तक जाने वाली थी, उससे भी कम हो सकती है। तो इन सबको ध्यान में रखते हुए बहुत ज़रूरी है कि ये वॉर ना बढ़े। इंटरनेशनल डिप्लोमेसी के लिए एक बड़ा चैलेंज बन जाता है। याद रखिए, America under Donald Trump Iran की एक न्यूक्लियर डील से बाहर निकल गए थे।
उन्होंने कहा था हम इस न्यूक्लियर डील का पार्ट नहीं बनेंगे क्योंकि Iran लगातार मिलिटेंसी दुनिया भर में फैला रहा है, टेररिज्म फैला रहा है। लेकिन फिर भी जब जो बाइडन की सरकार दोबारा आई थी तो वो कोशिश कर रहे थे कि Iran दोबारा न्यूक्लियर डील पे मान जाए। चाइना ने हाल ही में Iran और सऊदी अरेबिया के बीच में रिश्तों को नॉर्मलाइज कराने की कोशिश की थी। इनके एम्बेसीज दोबारा खुले थे, चीज़ें नॉर्मलाइज हुई थी। सऊदी अरेबिया इसराइल के संबंध भी नॉर्मलाइज हो रहे थे। तो ऐसी स्थिति में अगर दोबारा ऐसा कुछ होता है तो ग्लोबल पावर बैलेंस बिगड़ जाएगा, ग्लोबल पीस प्रोसेस खराब हो जाएगी और इसका फ़ायदा रशिया और चाइना को शायद अभी और मिल सकता है। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है ग्लोबल ऑर्डर के लिए कि यहाँ पर ये रीजन डिस्टेबलाइज ना हो। जब भी रीजन डिस्टेबलाइज होता है तो यहाँ पर टेररिज्म और कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता है, क्योंकि यहीं पर याद रखिए सीरिया और इराक के ही रीजन में थी I S I L, Islamic State for Iraq and Libya या फिर इराक एंड सीरिया, I S I S. तो इस तरह के जो अटैक्स होते हैं इसमें हमेशा टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को मौका मिलता है अपने पैर जमाने का। इसीलिए सारी कंट्रीज नहीं चाहती अभी कोई कोई भी कॉन्फ्लिक्ट हो, और इसलिए Iran और इसराइल भी अपने आप को कंट्रोल करके चल रहे हैं। और जो मैंने आपको पहले बताया, सबसे पहले इसराइल को रिकॉग्नाइज करने वाली कंट्रीज में से एक Iran रही है, और जब इस्लामिक रेवोल्यूशन हुआ उसके बाद ही इसराइल का रुख और Iran का रुख अलग अलग हुआ। तब तक एक दूसरे के लोग सपोर्टर ही थे, क्योंकि Iran was a close friend of USA and USA का एक और क्लोज यहाँ पर अलाई कौन है, तो इसराइल है। लेकिन 1979 के रेवोल्यूशन के बाद ही Iran और इसराइल के बीच में खटास बढ़ती चलेगी, लड़ाइयाँ होती स्टार्ट शुरू हो गई। और आज Iran is seen as a big player in this region, जो सऊदी अरेबिया और इसराइल के लिए बहुत बड़ा खतरा यहाँ पर है। जब एक चीज़ आप समझिए, जब यहाँ पे न्यूक्लियर पावर प्लांट था Iran के पास, तो न्यूज़ ये थी कि Iran वहाँ पर न्यूक्लियर एनरिचमेंट कर रहा है और इसको रोकने के लिए इसराइल ने इनके ऊपर साइबर अटैक्स किए थे। स्टक्सनेट नाम, नाम का एक साइबर अटैक किया था, जिसके बाद इनका जो एक एनरिचमेंट फैसिलिटी थी वो ख़राब हो गई थी। कुछ सालों पहले एक और अटैक इसराइल ने किया था जिसके तहत Iran के सारे पेट्रोल पंप तक बंद हो गए थे। ये अटैक लगातार इसराइल Iran के ऊपर करता रहता है ताकि उनकी गवर्नमेंट ठीक से फंक्शन ना कर पाए। और लगातार सीधी वॉर तो नहीं हुई, लेकिन इसराइल की मोसाद जो उनकी सीक्रेट एजेंसी है वो लगातार कोवर्ट ऑपरेशन Iran में करती रहती है। तो ये लड़ाइयाँ हमेशा प्रॉक्सी वॉर्स के थ्रू हुआ करती थी। और इसके अलावा Iran हमेशा थोड़ा साइड में रहता है क्योंकि इसको बाकी कंट्रीज़ का सपोर्ट नहीं मिलता। जैसे मैंने पहले बताया, हमेशा से Iran में पर्शियन कल्चर रहा है, तो जो अरबिक कंट्रीज़ हैं जैसे सऊदी अरेबिया, फिर आपकी यूएई, इन सारी कंट्रीज़ ने कभी ओपनली Iran को सपोर्ट नहीं किया। क्योंकि अगर आप इजिप्ट की बात करें, जॉर्डन की बात करें, सऊदी अरेबिया की बात करें, यमन की बात करें, यूएई की बात करें, ये सारी अरबिक कंट्रीज़ हैं। इनके संबंध कभी भी Iran के साथ अच्छे नहीं हुए क्योंकि यहाँ पर एक कल्चरल डिवाइड भी है। Iran अपने आप को पर्शियन कल्चर की तरह मानता है, यहाँ फारसी बोली जाती है, जबकि बाकी देशों में अरबिक बोली जाती है। ये एक बेसिक डिफरेंस है। और जब 1979 का वहाँ पर रेवोल्यूशन हुआ, उसके बाद जाकर ही चीज़ें थोड़ी और गड़बड़ हुई, लेकिन उससे पहले ये संबंध नॉर्मलाइज थे। तो आज Iran लगातार अमेरिका के खिलाफ अलग अलग एरिया से अटैक कर रहा है, साइबर अटैक कर ले या फिर प्रॉक्सी वॉर्स Iran करता रहता है। तो ये कॉन्फ्लिक्ट अभी ज़्यादा बढ़ता दिख नहीं रहा, क्योंकि इसकी वजह यह है कि ऑलरेडी सारी कंट्रीज इसको डी एस्केलेट करना चाहती है, क्योंकि ऑलरेडी इस रीजन में बहुत सारा कॉन्फ्लिक्ट हुआ पड़ा है। अब सवाल यह है कि इंडिया के पास क्या चॉइसेस हैं। India has a big problem, the biggest problem is Iran, क्योंकि Iran इंडिया के लिए बहुत रेलेवेंट है, because India Iran provides India connectivity, connectivity to Afghanistan, connectivity to Central Asia, connectivity to Eurasia. याद रखिए, Iran में ही इंडिया ने चाबहार पोर्ट पे काम स्टार्ट किया था। Iran पे सैंक्शन लगने के बाद इंडिया का वो काम रोकना पड़ा। चाबहार के थ्रू ही इंडिया ने जरांज दलाराम हाईवे बनाया था, जिसके थ्रू इंडिया अफगानिस्तान में एंटर करता। Through Iran India was trying to enter Russia. Eurasia में एक famous international north south transport corridor INSTC का निर्माण किया किया जा रहा था, जिसके अंदर इंडिया, Iran, अजरबैजान, रशिया थे, ताकि आप एक नया रूट बनाते रशिया तक, सेंट पीटर्सबर्ग तक पहुंच पाते, जो पूरे इस रीजन को जोड़ता और सेंट्रल एशिया को भी कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता। इसके अलावा Iran बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया के आसपास सेफ्टी सिक्योरिटी के लिहाज से, क्योंकि Iran में ही आपका जो गोल्डन क्रेसेंट है, जहां से बहुत सारी इलीगल इलिसिट ओपियम फार्मिंग होती है, इसको रोकने का काम करते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इंडिया चाहता है यहाँ पर किसी भी तरह का कॉन्फ्लिक्ट ना हो। Iran एक इंपॉर्टेंट एक्सपोर्ट मार्केट भी था इंडिया के एग्रीकल्चर गुड्स का, जहाँ इंडिया बहुत सारे बासमती राइस से लेकर कई सारी चीज़ें एक्सपोर्ट किया करता था जो अब बंद हो चुकी हैं। और Iran एक मेजर सोर्स था इंडिया के लिए ऑयल इंपोर्ट करने का, जो इंडिया को सस्ती दरों पे ऑयल भी देता था। इन सभी वजहों से Iran इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्योंकि Iran पर अमेरिका ने सैंक्शन लगा रखे हैं तो इंडिया ना ही उन्हें एक्सपोर्ट कर सकता है, ना ही इनसे इंपोर्ट कर सकता है। और एक देश इन सब का फायदा उठा के इनके बहुत करीब चला गया, वो था चाइना, जिन्होंने इनसे एक पाइपलाइन तक बनवा के अपने देश में बहुत सारा ऑयल इनसे इंपोर्ट कर रखा है। तो इसलिए इंडिया लगातार कह रहा है कि हमें ज़रूरत है डीस्केलेट करने की और वायलेंस से हटकर डिप्लोमेसी की तरफ जाने की। इंडिया ये भी नहीं चाहता कि इसराइल के साथ कुछ बुरा हो, क्योंकि इसराइल इंडिया का एक की पार्टनर बन के उभरा है, डिफेंस पार्टनर, टेक्नोलॉजी पार्टनर, और इंडिया ट्रेड में भी उनके साथ बढ़ोतरी करना चाहता है। तो इंडिया अभी तक एक बैलेंस बना के चलना चाहता है, किसी भी एक साइड को इंडिया लेना पसंद नहीं करेगा। India would like to practice the strategic autonomy. India के लिए डोमेस्टिकली भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि इंडिया में बहुत सारी शिया पॉपुलेशन रहती है। इंडिया के बहुत सारे लोग इसराइल में भी काम करने गए। रिसेंट कई लोगों को, लगभग दस हज़ार लोग से लेके अट्ठारह हज़ार लोग आपके वर्किंग वीज़ा पे जा चुके हैं इसराइल।
और Iran में भी कुछ सेक्शन इंडिया का वर्क का रहता है। तो इसीलिए अब इंडिया के लिए दिक्कतें बढ़ सकती हैं, डायस्पोरा के लिए भी और बाकी चीज़ों के लिए भी। इसलिए इंडिया चाहेगा कि इंडिया की ट्रेड, इंडिया की स्ट्रेटजिक रीजंस, जैसे इंडिया ने India Middle East Europe economic corridor जो बात चली थी जी ट्वेंटी के अंदर, वो अटक चुका है क्योंकि इसराइल और हमास के बीच में युद्ध हो गया। अब ये युद्ध अगर Iran और इसराइल के बीच में होता है तो और तबाही मच सकती है। ट्रेड, इन्फ्लेशन, स्ट्रेटजिक रीजन, हर जगह इंडिया को नुकसान हो सकता है, मार्केट क्रैश कर सकता है, हमारा ऑयल इंपोर्ट हैम्पर हो सकता है, हमारा ट्रेड रुक सकता है। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए कि यहाँ पर एक डायलॉग बेस्ड डिप्लोमेटिक सॉल्यूशन निकले जिसमें एंगेज इसराइल और Iran दोनों को किया जाए और एक प्रोएक्टिव एंगेजमेंट हो जिसमें Iran और इसराइल दोनों रिस्ट्रेंट शो करे। इंडिया को सबको एंगेज करना चाहिए, अमेरिका से लेकर रशिया तक, क्योंकि इंडिया इकलौती ऐसी कंट्री है जो सबके साथ बात कर सकती है, जो एक मीडिएटर का रोल प्ले कर सकती है। Before China takes away anything, we need to prepare and we need to also create a consideration for future challenge, क्योंकि अमेरिका को यहाँ आकर बात करनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि रशिया यूक्रेन वॉर के बाद हो सकता है ये वॉर एशिया में एंटर कर जाए और रेड सी से होते हुए ये पूरे पाकिस्तान तक पहुँच जाए। इसलिए there is a need to come up to promote and indigenization threat, ताकि इंडिया को चाइना और पाकिस्तान से जो खतरा हो रहा है कि Iran कहीं पाकिस्तान और चाइना के करीब ना चला जाए, कहीं ये वॉर मिडल ईस्ट में भड़के और भारत का एक इंपॉर्टेंट फ्रेंड जो इंडिया को कनेक्टिविटी दे सकता था सेंट्रल एशिया की, यूरेशिया की, अफगानिस्तान की, वो चाइना के करीब ना चला जाए। इसलिए इंडिया को बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर इंडिया इन्हें बैलेंस करे और कोई एक फोकस ना ले। इंडिया को should focus on development. Israel के साथ इंडिया डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग की बात ऑलरेडी कर रहा है। इसके अलावा कोशिश कर सकता है कि इंडिया किस तरह से वो इंडिया में मैन्युफैक्चर कर पाए। इंडिया को चाबहार पोर्ट को कंप्लीट करना पड़ेगा और ऑपरेशनलाइज करना पड़ेगा ताकि Iran के ऊपर भी इंडिया बोले कि भाई देखो आपके साथ हमने इस पोर्ट पे काम किया, you need to calm down. तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए बहुत इंपॉर्टेंट है ये कि Iran के जो दो जनरल मारे गए कुड फोर्सेस के, कुड फोर्सेस वही फोर्सेस हैं जो कि ओवरसीज जाके लड़ती हैं, जो मिलिटेंट फोर्सेस को उनके सपोर्ट करती हैं। तो अभी तक जितनी मेजर कंट्रीज हैं किसी ने इसमें कुछ ओपनली आने से मना किया है और इंडिया का क्या रोल है हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पर कोई ऐसा स्टेप ना हो जिससे वॉर अलग लेवल तक चला जाए। हमने बेसिक चीज़ें डिस्कस कर ली। अगला आर्टिकल डिस्कस करते हैं, navigating life as a disability. क्या हो अगर मैं बताऊं, एक ऐसा मार्केट है जहां फाइव से लेके एट परसेंट जो भारत के लोग हैं वो कोई सामान खरीद ही नहीं सकते क्योंकि उनके लिए मार्केट में कोई सामान ही नहीं है। मेरा कहने का मतलब है, मान लीजिए भारत के आठ करोड़ लोग ऐसे हैं जो जो सामान खरीदना चाहते हैं वो चाह के खरीद ही नहीं सकते क्योंकि मार्केट में कोई सामान बेच ही नहीं रहा। आप कहेंगे भाई आज के टाइम में तो पॉसिबल नहीं है, पर रियलिटी यही है। और ये लोग हैं जो डिसेबिलिटी से ग्रस्त होते हैं। प्रॉब्लम यह है कि इनके लिए कोई मैकेनिज्म नहीं है। अगर आपको बिस्किट को ख़राब लगता है आपको, तो आप पैकेट पलट के देखते हो उसमें क्या क्या है, किस किस तरह की चीज़ें हैं, लेकिन अगर कोई देख नहीं सकता तो वो उसको कैसे देखेगा। कोई अगर ऑफिस जाता है तो अगर उनकी लिफ्ट नहीं है तो कोई अगर चल नहीं पाते तो वो कहाँ तक कैसे पहुँचेंगे। तो इंडिया में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि इनविजिबिलिटी ऑफ डिसेबिलिटी। हर साल हम 15 मार्च मनाते हैं वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे की तरह, लेकिन इस कंज्यूमर राइट्स में हम क्या जो लोग डिसेबल्ड हैं उनके कंज्यूमर राइट्स को पहचानते हैं? तो बिल्कुल भी नहीं। अगर आप ब्लाइंड हैं, विजुअली इंपेयर्ड हैं, तो आप कहीं भी कोई भी इक्विपमेंट पढ़ ही नहीं पाएंगे क्योंकि वहाँ ब्रेल की बात नहीं है। गवर्नमेंट ने एक मैंडेटरी किया था कि भाई अब हर जगह क्यूआर कोड होगा तो उससे कोई भी फ़ोन से सर्च करके देख सकता है, पढ़ सकता है, समझ सकता है। लेकिन वो कंप्लेन कहाँ करेंगे? अगर कंप्लेन केवल आपको चिट्ठी लिख के करना है, कंप्लेन केवल आप एक ईमेल करके कर सकते हो, तो क्या जो व्यक्ति विजुअली इम्पेयर्ड है या किसी और तरह की उनको डिसेबिलिटी है वो कंप्लेन कैसे कर पाएंगे? तो जो बेसिक ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं, जो बेसिक पार्टिसिपेशन है, वो भी जो डिसेबल्ड सेक्शन है उनको नहीं मिल पा रहा। तो एक बहुत बड़ी चैलेंज है उनके लिए, एक inaccessibility of goods and services और दूसरा इनएक्सेसिबिलिटी ऑफ कस्टमर सपोर्ट। एक तो पहले उन्हें सामान नहीं मिलता जहां तक वो पहुंच नहीं सकते, और अगर मिलता है कोई शिकायत है तो वो किसको शिकायत करे, सुनने वाला भी कोई नहीं है, बिजनेसेस तक उपलब्ध नहीं है। तो क्या गवर्नमेंट इसके लिए कुछ कर रही है, इसके लिए क्या रिक्वायरमेंट है? तो पहली चीज़ है साइकोलॉजिकल सेंसिटाइजेशन। पता होना चाहिए कि इतना बड़ा मार्केट है, और प्लस सेंसिटाइज करने के लिए एक अच्छा एग्जाम्पल था क्यूआर कोड्स का ऐड करना। क्यूआर कोड्स ऐड करने के बाद प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन क्यूआर कोड से कोई भी अगर किसी भी तरह की डिसेबिलिटी है तो उनको फ़ोन हेल्प कर पाएगा उन चीज़ों को पता करने में क्या इसके अंदर है। मगर दिक्कत ये कि कुछ चीज़ों तक ही लिमिटेड है, इसको और बड़े लेवल पे बढ़ाने की ज़रूरत है। इंडिया को ज़रूरत है कि हर एक प्रोडक्ट के पास के अंदर एक क्यूआर कोड हो ताकि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके जो डिसेबल लोग हैं वो उसका फ़ायदा उठा पाए। एग्जाम्पल बहुत एप्ट है, we need comprehensive accessibility guidelines ताकि कंपनीज हर प्रोडक्ट के ऊपर ये सुविधाएं प्रोवाइड करें। इसके अलावा बात आती है लीगल रिफॉर्म्स की। ऑलरेडी इंडिया के पास एक लॉ है जिसे कहते हैं rights of person with disability act, RPWDA act 2016, जिसके अंदर बहुत से राइट्स दिए गए हैं regarding equality, accessibility, reasonable accommodation. यानी अगर आप कहीं जा रहे हैं तो जो भी मान लो कोई कंप्यूटर की सर्विस है, कोई ऐसी सर्विस है, तो उसमें वो सभी चीज़ें आपको मुहैया कराई जानी चाहिए। कोई भी अगर डिसेबल है कि उनको सभी चीज़ें नॉर्मल स्टैंडर्ड के हिसाब से अवेलेबल कराई जानी चाहिए, और अगर वो नहीं होती है तो उनके खिलाफ सख्त प्रोविजन है, आप उसके खिलाफ कंप्लेन कर सकते हो डिसेबिलिटी कमीशन में, और फिर आपको हर्जाना देना पड़ सकता है उस कंपनी को जो आपके साथ ऐसा कुछ कर रही है। तो इससे चीज़ें बेहतर होती हैं, बैरियर घटते हैं। जैसे बैंकिंग फाइनेंस की सुविधाएं हैं, ये तो आम डिजिटली प्रोवाइड की जा सकती है ताकि जो भी डिसेबल है उनको सहूलियत रहे, लेकिन ये भी प्रोवाइड नहीं की जा रही। तो अगर इसके अंदर कंप्लेन किया जाए तो फिर आप कोई सुविधाएं मिलती हैं जो डिसेबल सेक्शन के लोग हैं। लेकिन दिक्कत ये है कि इसका प्रोविजन बहुत छोटा है। सबसे ज़्यादा जो हमारे कंज्यूमर्स रिलेटेड एस्पेक्ट होते हैं वो कवर होते हैं Consumer Protection एक्ट 2019 के अंतर्गत। यानी इसके तहत आप कंज्यूमर कमीशन में जा सकते हो, कंज्यूमर कमीशन के पास ज़्यादा पावर्स होती हैं, वो पेनल्टीज ले सकती हैं, कंपनसेशन दे सकती हैं। और राइटर ने यहाँ क्लियरली लिखा है कि एक केस में तो 1 लाख तक का कंपनसेशन मिला था जब सिनेमा हॉल ने सुविधाएं प्रोवाइड नहीं की थी। पर दिक्कत यह है कि सीपीए के अंतर्गत डिसेबिलिटी को स्पेसिफिकली अलग से एक सेक्शन देके नहीं बनाया गया है और जो बॉडी है आरपीडब्ल्यूडीए, ये बहुत कम इलाकों पे काम कर पाती है, कंज्यूमर राइट्स पे काम करती ही नहीं। इसलिए ज़रूरी है सीपीए को हम आरपीडब्ल्यूडीए के साथ अलाइन करें कि जो सीपीए में जो कंज्यूमर हमारे और आपके नॉर्मल किसी भी व्यक्ति के पास है, अगर किसी के पास कोई डिसेबिलिटी भी है तो उस व्यक्ति को वो राइट्स प्रोटेक्ट हो पाए अंडर आरपीडब्ल्यूडीए, ताकि डेडिकेटेड राइट हो, कोई डिसेबिलिटी से ग्रस्त हो तो उसके लिए भी। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, what is RPWDA? RPWDA में राइट्स हैं और ये स्पेसिफिकली उनके लिए जिनके पास जो डिसेबिलिटी है उनके लिए, ताकि उनके पास इक्वालिटी रहे एक्सेसिबिलिटी की और जो अकोमोडेशन उनको रीजनेबल मिल पाए। जैसे सिनेमा हॉल है तो वहाँ पर आपकी लिफ्ट होनी चाहिए, कोई आपने बैंक खोल दिया तो भाई वहाँ सबके लिए सुविधाएं होनी चाहिए, वो किस तरह एंटर कर पाए, तो आपको एक्सेसिबिलिटी होनी चाहिए। लेकिन सारे जो राइट्स कंज्यूमर्स को मिलते हैं वो सारे उसके अंदर प्रोटेक्टेड नहीं है, तो ज़रूरी है कि इनको अलाइन किया जाए। और जागो ग्राहक जो जागो जैसे कैंपेन हमने रन किए हैं तो वैसे कैंपेन हमें ज़रूरी है कि हम डिसेबिलिटीज़ को लेकर भी बनाएं, उनके लिए भी टारगेट करें, उनके जो राइट्स हैं उन्हें पता रहे और तभी जाकर अवेयरनेस फैलेगी, तभी ये चीज़ें सुधर पाएंगी। और ये तरीका है कि आप साइकोलॉजिकली अवेयरनेस के थ्रू और लीगली प्रोटेक्ट करें इनके राइट्स को, जो एक बहुत बड़ा सेक्शन है जो हमारा पीछे छूट रहा है। और इकोनॉमिकली सोचो तो छः से आठ परसेंट का मार्केट है इनके लिए, लगभग आठ करोड़ लोग ऐसे हैं जिनके पास डिसेबिलिटीज़ हैं, तो अगर कोई कंपनीज उनको टारगेट करते हुए प्रोडक्ट्स बनाती हैं तो उनको भी बहुत सारा प्रॉफिट हो सकता है। तो ये रीज़न था हमें इस आर्टिकल को जानने का, जहां हमने समझा कुछ इंपॉर्टेंट लीगल प्रोविजंस। अगले आर्टिकल पे आते हैं और बात करते हैं Cropping Patterns के बारे में, जो GS Paper 3 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। और यहाँ बात हो रही है मुख्य रूप से दाल के बारे में, जिसकी कमी लगातार हमें होती जा रही है। एक टाइम में जब नाइनटीन सिक्सटीज़ की बात करूँ तो इंडिया में पर कैपिटा 25 किलो पल्सेस हुआ करते थे, हर व्यक्ति के पास 25 किलो तक दाल का सेवन करने का हिस्सा रहता था। आज ये घट के 16 केजी पर कैपिटा आ गया है, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ी है और उस हिसाब से हमारे पल्सेस का प्रोडक्शन नहीं बढ़ा। कंपेयर करिए आप नाइनटीन सिक्सटीज़ में इंडिया को वीट और जो पैडी है, वीट और राइस है, वो इंपोर्ट करना पड़ता था, आज हम एक्सपोर्ट करते हैं। लेकिन पल्सेस दाल के केस में हम आज भी उसी स्थिति पे रह गए हैं। इसकी वजह क्या है? स्लगिश ग्रोथ क्यों हो रहा है ऐसा? और अगर आप देखें रिसेंटली तो इसकी वजह से जो दालों की कीमत है वो बहुत महंगी हो चुकी है। और अभी तो अगर आप देखें इस साल का क्रॉप आउटपुट तो वो 234 लाख टन तक आ चुका है, जो दो साल पहले 273 लाख टन था, यानी कि लगातार प्रोडक्शन डिक्लाइन हो रही है। हालांकि हम कोशिश ये करते हैं कि जो हमारे पल्सेस की कमी है वो हम इंपोर्ट कर पाएँ। इंडिया में पल्सेस इतने इंपॉर्टेंट है क्यों? क्योंकि important primary source of protein है। क्यों? क्योंकि हर कोई मीट खाता नहीं है और मीट बहुत महंगा होता है। तो इंडिया में दिक्कत यह है कि जितने भी मेजर पल्सेस कल्टीवेट किए जाते हैं उनमें बहुत फॉल हुई है। एक आउटपुट में 60% की फॉल हुई है और पर एक 40% की फॉल देखी गई है। वो मेजरली क्यों हुआ है? क्योंकि ये फॉल रेनफॉल की वजह से हुआ है। क्लाइमेट चेंज की वजह से रेनफॉल ठीक से नहीं होती और जो डेफिसिट रेनफॉल है इसकी वजह से दिक्कतें बढ़ती ही जा रही हैं। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर हमें प्राइसेस को कंट्रोल करना है तो हमें एग्रीकल्चर में इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, जो इरिगेशन है वहाँ फोकस करना पड़ेगा, जो कि इनपुट साइड की प्रॉब्लम्स हैं। यानी आप यील्ड एरिया बढ़ाइए, आप जिन एरियाज में ग्रो करते हैं उन एरियाज को एक्सपेंड करिए। लेकिन इसके अलावा प्रॉब्लम ये होती है कि जब आउटपुट हो जाता है, यानी जब फसल कट के बाहर आती है, दाल जब निकलती है तो पल्सेस क्या मार्केट तक पहुँच जा पाती है? तो नहीं, वहाँ पर बहुत सारी होर्डिंग होती है। यानी जब फसल कट के आती है दालों की तो उनको लोग स्टोर कर लेते हैं, कालाबाजारी करना स्टार्ट कर लेते हैं और मार्केट तक पहुँचने ही नहीं देते। एक आर्टिफिशियल क्रंच क्रिएट किया जाता है कि भाई जैसे अभी फसलें हैं ना तो सारी दालें मार्केट में आ जाएगी तो दाल का दाम घट जाएगा, तो वो दालों को छुपा के रखते हैं और जानबूझ के सप्लाई कम रखते हैं जिससे डिमांड बढ़े, दाम बढ़े, और जब चीज़ें महँगी हो जाएँगी तो थोड़ी थोड़ी मात्राओं में वो अपने गोडाउन से चीज़ें निकाल के बेचते हैं। इससे कहते हैं होर्डिंग, और इससे दालों की कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है आर्टिफिशियली। तो इंडिया को ज़रूरत यह है कि इनपुट में हम किस पे काम करें, इरिगेशन पे काम करें, हम सब्सिडीज़ के ऊपर काम करें, हम बेहतर तरीके से फार्मर्स को अवेयर बनाएं कि यहाँ एमएसपी के अंदर लेके आएँ दालों को, लोगों को चावल और गेहूँ जो कि ज़्यादा वाटर नीडिंग क्रॉप्स हैं उन, उनसे शिफ्ट करा के यहाँ लेकर आएँ। लेकिन आउटपुट के लेवल पे भी हमें ज़रूरी है कि हम होर्डिंग को बंद करें, स्पेकुलेशन को बंद करें, ताकि लोग आर्टिफिशियल डिमांड क्राइसिस ना क्रिएट कर पाएँ। और ख़ास बात यह है कि directly impacts your lower most section, हमारी इन्फ्लेशन पे बहुत बड़ा प्रभाव डाल डालती हैं, इसलिए इनको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। लगातार डिमांड्स बढ़ती जा रही हैं और प्रोडक्शन गिरता जा रहा है। इंडिया 25 लाख टन पर ईयर अभी इंपोर्ट कर रहा है पल्सेस, चाहे वो मोजाम्बिक हो चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, हम हर जगह से अभी लगातार पल्सेस को इंपोर्ट करते हैं। We need to increase our production. और कॉमर्स मिनिस्ट्री का डेटा ये कहता है कि हमारा इंपोर्ट लगातार बढ़ा है, 60% तक बढ़ गया है। इसकी वजह क्या है और क्या इंपोर्ट से हमारा काम चल जाएगा? प्रॉब्लम यह है कि वो भी नहीं हो सकता। India is the largest producer and the largest consumer of pulses. Also India is the largest importer of pulses as well. Myanmar से हम अक्सर तूर, मूंग और उड़द लेते थे, जबकि कनाडा ऑस्ट्रेलिया से हमें मटर यानी पीस मिलती थी, जबकि मोजाम्बिक, तंजानिया, मलावी, कीनिया हमारे लिए लगातार इम्पोर्ट इंपोर्ट्स का प्रोमिनेंट सोर्स हो गए हैं। लेकिन यहाँ भी दिक्कतें ये हैं कि इंडिया में अगर शॉर्टेज हो जाती है पल्सेस की तो यहाँ दाल की कीमतें बढ़ जाती हैं और हमेशा वो मार्केट तो एक्सपोर्ट कर रहा है, उन्हें पता है इंडिया में डिमांड है तो अपने दाम और बढ़ा देते हैं। इसलिए अगर इंडिया ढंग की मात्रा में पल्सेस को खुद से ग्रो कर पाएगा तो बाहर की मार्केट को लेकर हम सजग रहेंगे। मान लो अभी उन्हें पता है कि सारी की सारी दाल हमारी इंडिया में जा रही है, उन्हें पता है इंडिया में दाल बहुत कम उपलब्ध है, तो अपनी आर्टिफिशियली प्राइस बढ़ा देंगे भाई हम नाइन्टी रुपीज़ से कम में तो बेचेंगे ही नहीं। तो अगर इंडिया में भी ऑयल पल्सेस का प्रोडक्शन अच्छी मात्रा में होगा तो फिर उनके पास ये एडवांटेज नहीं रहेगा। हम उस एडवांटेज को रोक सकते हैं खुद से प्रोड्यूस करेंगे। इसलिए इंपॉर्टेंट है कि हम पल्सेस का प्रोडक्शन बढ़ाएं और अपनी डिपेंडेंसी इंपोर्ट्स के ऊपर कम करें। और ये तभी हो पाएगा जब हम डोमेस्टिक प्रोडक्शन बढ़ाएं और प्रोडक्शन बढ़ाने के बाद जो सप्लाई साइड की प्रॉब्लम्स हैं उनको भी कम करें। और सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे Cropping Patterns को बदलना। भारत का Cropping Patterns ऐसा है जहाँ पे लोग पल्सेस के बजाय वीट और पैडी के ऊपर फोकस करते हैं, यानी धान और गेहूं के ऊपर। उसकी वजह यह है कि धान और गेहूं के ऊपर एमएसपी मिलती है तगड़ी और आप तुरंत लेके आओ और आप मंडी में बेच के पैसे लेके चले जाओ। लेकिन पल्सेस के लिए आपके पास एक तो एमएसपी गारंटीड नहीं है और थोड़े से फार्मर्स को भी डर लगता है कि पल्सेस ग्रो करेंगे, अगर फसल ख़राब होगी तो क्या होगा। तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम वहाँ पे इंश्योरेंस कवरेज भी दें और उन एरियाज़ को बढ़ाएं। लगातार शुगर केन, वीट और राइस का इलाका बढ़ता जा रहा है। 98, 95, 65% इरीगेशन इनके लिए मिलता है, लेकिन पल्सेस के लिए केवल 23%। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यील्ड और आउटपुट जो गिर रहा है इसकी वजह है कि पहले उनको इरीगेशन नहीं मिल रही, प्लस हमें पल्सेस प्रोडक्शन को बढ़ाना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि पल्सेस आर लेग्यूमिनस क्रॉप्स, ये ज़मीन की उर्वरकता नहीं, उनकी फर्टिलिटी को बढ़ाते हैं और यहाँ ज़्यादा वाटर की रिक्वायरमेंट भी नहीं होती। तो post harvest management, direct market linkages करके हमें ज़रूरी है कि फार्मर्स को पता हो कि वो दाल बेचेंगे उन्हें बेहतर कीमत मिलेगी, उन्हें बेहतर एमएसपी मिलेगी, मार्केट से भी अच्छा पैसा मिलेगा, तभी जाके वो लोग पल्सेस को ग्रो कर पाएंगे। अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो यील्ड और आउटपुट लगातार गिरती ही रहेगी। इस आर्टिकल में हमें क्या पता चल रहा है कि भाई एक तो हमें इनपुट, आउटपुट और हार्वेस्ट मैनेजमेंट के ऊपर भी काम करना पड़ेगा, मार्केट से लिंक करना पड़ेगा ताकि दाल की सही कीमतें किसानों को मिले, उनको पता चले कि अच्छा वो अगर दाल ग्रो करते हैं तो उनको इंश्योरेंस भी मिले पल्सेस के साथ साथ, ताकि क्रॉप में अगर कोई गड़बड़ आए तो उसका फ़ायदा भी उठा पाएँ। ये तभी तरीका है जब हम अपने इंपोर्ट को घटाकर अपने खुद के प्रोडक्शन को ग्रो कर पाएंगे। Otherwise they will remain always susceptible to demand in Indian market, और इंडियन मार्केट की डिमांड को देखते हुए बाहर के इंपोर्ट्स भी महंगे हो जाएंगे भारत के लिए। So there always remains a persistent deficit. ये डेफिसिट की वजह से दाम बढ़ते हैं और ये दालें जो है गरीबों के लिए बहुत महंगी हो जाती हैं, due to which they suffer from protein deficiency. तो अभी ज़रूरत है कि इंडिया स्टॉक होल्डिंग को रोक लगाए, और इंडिया ने ऑलरेडी लगा रखा है वो कि आप स्टॉक होल्डिंग पल्सेस की नहीं कर सकते, काला बाजारी नहीं कर सकते, आप होल्डिंग नहीं कर सकते, और इंपोर्ट्स पे फोकस किया गया है। लेकिन ये शॉर्ट टर्म मेजर्स हैं, लॉन्ग टर्म में हमें प्रोडक्शन को बढ़ाना पड़ेगा, हमारे सप्लाईज को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, डाइवर्स बनाना पड़ेगा। हम चार पांच कंट्रीज़ के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रह सकते, हमें और कंट्रीज़ को टारगेट करके जहां पर फार्मर्स को बताना चाहिए कि भाई हमें भी दाल खरीदनी है, आप दाल ग्रो करो, हम गारंटीड इतनी दाल आपसे खरीदेंगे इस प्राइस के ऊपर। तो प्री मार्केट हम उनसे प्राइसेस भी नेगोशिएट कर सकते हैं, स्पेसिफिकली अफ्रीकन और लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ के साथ। तो इंडिया ये कोशिश भी कर रहा है और तभी जाकर हम बेहतर तरीके से ग्रो कर पाएंगे। तो हमें ज़रूरत है पहली डाइवर्सिफिकेशन की, और इस सेक्टर को इंटेंसिवाइज करने की, बेहतर रिन्यूमरेटेड प्राइसेस प्रोवाइड करने की, आपको कीमतें अच्छी मिलेंगी, आपको इंसेंटिव मिलेंगे, आपको इंश्योरेंस मिलेगा, और कैसे ये आपकी सॉइल फर्टिलिटी बढ़ाता है, कैसे वाटर कंजर्वेशन में मदद करता है, इसकी अवेयरनेस पैदा करना भी बहुत ज़रूरी है, ताकि किसान खुद ब खुद अपने खेतों और अपनी सेहत को देखते हुए पल्सेस का कल्टीवेशन बढ़ाएं, ना कि चावल और गेहूं के पीछे भागते रहें। तो अगर मैं आपसे पूछूं वाई पल्सेस आर सफरिंग, क्यों हमारे देश में प्रोडक्शन कम है पल्सेस का, क्यों लगातार यील्ड घटती जा रही है, तो आपके पास क्या रीज़न होगा? एक, आप पहले बताओगे प्रोडक्शन साइड प्रॉब्लम्स, जिसमें इरिगेशन नहीं है, यील्ड कम हो रही है, सोइंग कम होती है, कम इलाकों में खेती की जाती है, प्लस हार्वेस्टिंग के टाइम में काफ़ी सारा लॉस हो जाता है, रेन कम हो रही है तो उसकी वजह से उनको लॉस हो जा रहा है, यील्ड कम हो जा रही है, प्लस जो पोस्ट हार्वेस्ट इश्यूज हैं, जैसे होर्डिंग की बात हो गई, ब्लैक मार्केटिंग की बात हो गई, ठीक है, स्पेकुलेशन की बात हो गई, प्लस इंपोर्ट जो हम करते हैं वीट, वो भी प्राइस सेंसिटिव है, इसलिए किसानों को कोई भरोसा नहीं होता। और हमारा जो अभी एग्रीकल्चर सेक्टर है वो राई वीट और पैडी की ओर झुका हुआ है, जिसको हमें बदलने की ज़रूरत है, तभी जाकर हम बेहतर तरीके से अपने पल्सेस का प्रोडक्शन और पल्सेस की इंपोर्ट में भी क्लैरिटी ला पाएंगे। अगर हम, हम किसानों को इंसेंटिवाइज करें, उनको इंश्योर करें, उनको बेहतर रिन्यूमरेटिव प्राइसेस दें थ्रू एमएसपी और थ्रू अदर मैकेनिज्म, जैसा हम गेहूं, चावल या, या फिर गन्ने के केस में करते हैं, बेहतर इरिगेशन की सुविधाएं दें, तभी जाकर ये चीज़ें बढ़ पाएंगी। और जो पल्सेस की पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटीज़ हैं, पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटीज़ का मतलब होता है जब आप पल्सेस ग्रो करोगे तो आपको पैसे तो मिलेंगे ही, क्योंकि आप दाल उगा रहे हो। इसके अलावा जो आपकी यील्ड बढ़ेगी, आपकी फर्टिलिटी सॉइल की बढ़ रही है, आपका जो ग्राउंड वाटर लेवल जैसा है वैसा रह रहा है, उसमें और इजाफा हो रहा है, ये सब चीज़ें भी किसानों को समझानी बहुत ज़रूरी है, तभी जाकर हम बेहतर तरीके से ग्रो कर पाएंगे पल्सेस को। तो ये था आज का एडिटोरियल डिस्कशन। हमने तीन आर्टिकल डिस्कस किए। आई होप ये सेशन आपको अच्छा लगा हो। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching PW OnlyIAS and have a nice day.